हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त राहुल बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Techo Bharat. तो दोस्तों, आज फिर से मैं इस channel पे एक नई वीडियो और नए बिजनेस के बारे में लेके आया हूं। बहुत डिमांड में थी ये टॉपिक और बहुत दिनों से पूछा भी जा रहा था कि सर इसके ऊपर आप वीडियो बनाएं, बिजनेस फॉर बस कि बस का बिजनेस अगर करें तो कैसे हम कर सकते हैं और क्या ये बिज़नेस फ़ायदेमंद है। तो आज इसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर जिन भाइयों के पास थोड़ी रकम है तो वो इस बिज़नेस को start कर सकते हैं। मैं शुरू में आपको बता देता हूँ इस वीडियो में क्या-क्या मैं टॉपिक कवर करने वाला हूँ। पहला टॉपिक मेरा रहेगा कि बस कितने रुपए की आती है। दूसरा टॉपिक रहेगा कि बस के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी। और तीसरा टॉपिक यही रहेगा कि क्या ये मुनाफे वाला है या नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो में ज़्यादा समय ना ख़राब करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि दोस्तों आज आप देखते ही हो कि हर जगह कहीं ना कहीं जाने के लिए हमें बस की रिक्वायरमेंट होती है, या किसी स्टेट से दूसरे स्टेट जाएं या लोकल टू लोकल जाएं तो बस की रिक्वायरमेंट होती ही होती है। तो इस बीच अगर आप बिजनेस बस का करते हो तो उसमें आप profit कमा सकते हो, लेकिन इसके भी कई चरण हैं। अगर इन चरणों को आप तरीके से पूरा करते हो then आप ये बिजनेस प्रॉफिटेबल कर सकते हो। सबसे पहले बात आती है कि किसी बस को लेने से पहले हमें उसके बिजनेस को समझना ज़रूरी है कि वो होता कैसे है। बेसिकली ये नहीं कि बस आप जाके ख़रीद लो और आपका बिजनेस start हो गया। सबसे पहले आपको बिजनेस समझना पड़ेगा कि बस का मैं बिजनेस कैसे कर सकता हूँ। बस का बिजनेस मोटा-मोटा एक ट्रस्ट वैल्यू पे चलता है। अगर आप कहीं पे ट्रस्ट नहीं कर सकते तो आपका बिजनेस नहीं चल सकता। सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी आपका ड्राइवर है, जो भी आपके को ड्राइवर हैं, जो आपकी गाड़ी को चलाएंगे, क्योंकि ये तो है नहीं कि मालिक अपनी गाड़ी लेके खुद ही चलाएगा, तो वो अपनी गाड़ी को चलाने के लिए ऐसे ट्रस्टवर्थी बंदे उसके पास होने चाहिए जो उसको सही से ऑपरेट करें, सही से डील कर सकें। क्योंकि बहुत जगह ऐसा होता है कि डीज़ल की चोरी हो जाती है, पैसों में हेरा फेरी हो जाती है। तो इसमें क्या है, जो बस मालिक होता है उसको लॉस होता है, जो वो मुनाफा समझ के चलता है वो मुनाफा उसे हो नहीं पाता और लॉस हो जाता है। इसमें आपको इस तरीके से ट्रिगर करना है कि आपका ड्राइवर, आपका को ड्राइवर, हेल्पर, इस तरीके से आप उस पर ट्रस्ट करो और वो आप पे ट्रस्ट करे कि एक दूसरे के बीच में अच्छा कोऑर्डिनेशन बना रहे, कोई किसी के साथ धांधलेबाजी ना करे।
तब आप इस बिज़नेस को प्रॉफिटेबल कर सकते हो। अब बात आती है कि अगर आप कोई बस खरीदते हो तो वो बस कितने की पड़ती है। दोस्तों, एक नॉर्मल सी नॉर्मल बस 15 लाख से 20 लाख तक की होती है और यही बस 2 करोड़ तक भी जाती है। ये डिपेंड करता है कि आप बस किस तरीके की लेना चाहते हो, कौन सी बस में आप डील करोगे। अगर आप सिटी टू सिटी चलाना चाहते हो कोई बस तो 20 से 25 लाख रुपए तक की आपकी बस तैयार हो जाती है। अगर लोकल रूट पे आप चलाना चाहते हो तो वही बस आपकी 15 से 20 लाख रुपए तक तैयार हो जाती है। और वही बस अगर आप ट्रैवल में बहुत अच्छे प्रीमियम सेगमेंट में चलाना चाहते हो तो वही बस आपकी करोड़ डेढ़ दो करोड़ तक भी जाती हैं। और स्लीपर बस भी आपकी 20 से 25 लाख के आसपास जाती है। ये डिपेंड करता है कि आप कितना पैसा इस पे लगाना चाहते हो। आप जितना पैसा लगाओगे उतनी बस आपकी अच्छी होगी। सबसे पहले ही मैं बोल चुका हूँ कि आपको अपना बिजनेस फॉर्मेट समझना है। आपको बस कहाँ चलानी है, सिटी टू सिटी चलानी है, मतलब लोकल रूट पे चलानी है, या किसी स्टेट टू स्टेट चलानी है, या ट्रैवल में प्रीमियम सेगमेंट में चलानी है, ये आपको डिसाइड करना होगा। उसके अकॉर्डिंग ही आपको बस लेनी होगी। अब सवाल आता है कि जब हमने बस ले ली तो उसका एक परमिट भी मिलता है जिसे कहते हैं रूट परमिट। तो रूट परमिट लेने के लिए आपको सारी के सारे डॉक्यूमेंट अपने आरटीओ ऑफिस में जमा करने होते हैं। देन आपको रूट परमिट आरटीओ ऑफिस देता है कि आप इस रूट पे चला सकते हो। तो इसमें मैं एक आपको सलाह देता हूँ कि आप जब भी परमिट लो तो ऐसे रूट का परमिट लो जो ज़्यादा से ज़्यादा व्यस्त हो, ज़्यादा से ज़्यादा बिजी हो और ज़्यादा से ज़्यादा उस जगह पर ट्रैवल होता हो। अगर आप सिटी टू सिटी चला रहे हो, इंटर सिटी चला रहे हो, तो ऐसा रूट आप पकड़ो जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसेंजर जाते हो आते हो, तभी आपको उस रूट पे profit होगा। अगर आप ऐसा रूट आपने चूज़ कर लिया जहाँ पे लोगों का आना जाना कम रहता है तो आपका profit ना के बराबर होगा और आप इस बिज़नेस में सर्वाइव ज़्यादा समय तक नहीं कर पाओगे। अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट की, क्या-क्या नीड होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको बस की आरसी कॉपी देनी पड़ेगी, इंश्योरेंस कॉपी देनी पड़ेगी, फिटनेस सर्टिफिकेट देना होगा और आपको एक छोटी फर्म आपकी रजिस्टर्ड होनी चाहिए, उसका सर्टिफिकेट लगेगा, टैक्स प्रूफ लगेगा जो आप टैक्स दोगे, और एक उसके साथ मैप भी सबमिट होगा जब आरटीओ ऑफिस आपको एक रूट परमिट असाइन करेगा।
मैप इसलिए होगा कि आप उस मैप में ये डिटरमाइन करोगे कि इस जगह से इस जगह तक मेरी बस चलेगी। फॉर एग्ज़ाम्पल हम मान लेते हैं कि आप बाहर चलाना चाह रहे हो, मान लीजिए जयपुर से अहमदाबाद आप गाड़ी का रूट परमिट लेना चाहते हो, तो आपको जयपुर से अहमदाबाद में जितने स्टॉप्स पड़ेंगे, जितना आपका रोड होगा, उस हिसाब से आपको वो मैप तैयार करना होगा, करवाना होगा। वो फिर आपको जमा करना होगा आरटीओ ऑफिस में, क्योंकि आरटीओ ऑफिस ये जानना चाहता है कि आपकी बस किस रूट पे चलती है, उसको ट्रैक कर सके कि इस रूट पे ये बस चलती है। ये एक तरीके से कमर्शियल रिक्वायरमेंट होती ही होती है कि आपको रूट का बताना ज़रूरी है, क्योंकि उस रूट के अलावा आप दूसरे रूट पे गाड़ी नहीं चला सकते, क्योंकि उस रूट का आप ऑलरेडी आरटीओ को टैक्स और फीस उसको अदा करोगे। अगर आप दूसरे रूट पे चलाओगे तो वो रूट ऑफेंस हो जाएगा। तो इसलिए रूट परमिट होना बहुत ज़रूरी है, जो कि आरटीओ ऑफिस से मिलता है। अब तीसरी बात हम बात कर लेते हैं कि फाइनल कि इसमें प्रॉफिट कितना होगा। तो दोस्तों इसमें प्रॉफिट ऐसा नहीं है कि डिटरमाइन है कि आप लाख कमाओगे, दस हज़ार कमाओगे, बीस हज़ार कमाओगे। ये डिपेंड करता है कि आप किस रूट पे गाड़ी चला रहे हो, क्योंकि हर रूट का एक अपना अपना सेगमेंट है, हर रूट पे कमाई अलग-अलग तरीके से है। अगर आप दिल्ली टू दिल्ली चल रहे हो तो दिल्ली में भी बहुत से ऐसे रूट हैं जो व्यस्त हैं, उन, उन हर रूट का अपना अपना एक पैरामीटर्स हैं, उसमें अलग-अलग कमाई है। तो ये आपको डिसाइड करना होगा कि किस रूट पे मेरे को अपनी गाड़ी चलानी है। सबसे पहले उस रूट पे आपको एनालाइज करना होगा, रिसर्च करनी होगी कि, कि इस रूट पे क्या प्रॉफिटेबल हो सकता है। देन आप बस का बिजनेस start कीजिए। ये कह पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है कि इस रूट पे आप बस चलाओगे तो आप लाख कमा लोगे, बस से तीन लाख कमा लोगे। ये तभी संभव होता है कहना, ये तभी कह सकते हैं जब आपको रूट क्लियर हो और वहाँ की सारी सारी नॉलेज आपके पास हो कि इस रूट पे इतना सारा बिजनेस है, उसमें मैं अर्न कर सकता हूँ। देन आप अपना बिजनेस का प्रॉफिट निकाल सकते हो। आई होप कि आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी समझ में आई हो। दोस्तों बहुत डिमांड में मेरे पास इंफॉर्मेशन आई थी कि बिज़नेस के बारे में बताओ जो बस से किया जा सके। तो दोस्तों मैंने अपने एनालाइज पे, अपनी रिसर्च पे ये वीडियो बनाई है। आई होप कि आपको पसंद आए। तो दोस्तों मैं एक और सलाह देना चाहता हूँ कि आप इस बिज़नेस को करने से पहले अगर करना चाहते हो तो पहले एनालाइज रिसर्च ज़रूर करें, छः महीने साल भर इसमें ज़रूर लगाएं, देन आप बस का बिज़नेस start करें, क्योंकि बस का बिज़नेस start करने के लिए कम से कम 15 से 20 लाख रुपए की पूंजी लागत लग सकती है। अगर आप कहीं भी लैक कर गए या चूक हो गए तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपसे यही हाथ जोड़ के गुजारिश है कि रिसर्च करें, एनालाइज करें, देन अप्लाई करें। तो दोस्तों, इस वीडियो में फिर से इतना ही। फिर मिलूंगा नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।